पिछौर के नगरिया कॉलोनी में निवासरत गुप्ता की रात्र में गोली मारकर हत्या। मृतक महेश गुप्ता पुत्र दयाराम गुप्ता 50 साल की हुई हत्या। मृतक महेश गुप्ता अपने घर में रात में तीसरी मंजिल पर सो रहा था और परिवार वाले नीचे सो रहे थे। पिछोर थाने का है मामला। खनिया थाना पिछौर नगर के नगरिया कॉलोनी में गोली लगने से एक की मौत हो गई। प्रथम जानकारी के अनुसार नगरिया कॉलोनी निवासरत महेश गुप्ता अपने मकान की तीसरी मंजिल में स्थित कमरे में सो रहे थे। तभी रात लगभग दो बजे अज्ञात द्वारा गोली चलने की बात सामने आई, जिस पर तेज आवाज सुनकर मृतक महेश गुप्ता के पुत्र अंकित गुप्ता और पत्नी ने घर के आसपास देखा तो उन्हें स्थिति सामान्य दिखाई दी। वापस जाकर वो सो गए, लेकिन सुबह उठकर देखा तो पिताजी उठ नहीं रहे थे, जिसके बाद देखा तो पता चला कि पिताजी को किसी ने गोली मार दी है और खून से वो लथपथ मिले। इसकी सूचना पुलिस को दे दी गई है। पुलिस मौके पर पहुंची, मामले की जांच कर रही है। तो वहीं पूरी घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया है।